नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल Aapka Apna City में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि रेलवे एक अगस्त से कुछ स्पेशल ट्रेनों को चलाने जा रही है। इनमें कुछ एक्सप्रेस और मेल का भी परिचालन शुरू किया जाएगा। तो कौन कौन सी स्पेशल ट्रेन चलाई जाएंगी और कहां से कहां तक चलेंगी, तो इस वीडियो में सारी बातें होंगी। इससे पहले कि मैं वीडियो को शुरू करूं, मेरा आपसे आग्रह है, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। और दोस्तों किसी भी सुझाव शिकायत के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम पे जा सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और नीचे कमेंट करके बताएं कि आप कौन से ट्रेन में सफर करने वाले हैं। जैसे ही कोई अपडेट आएगा मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, बिहार में इकतीस जुलाई तक लॉकडाउन है। ऐसे में रेलवे भी ट्रेन को पटरी पर दौड़ाने की तैयारी शुरू कर दी है। आपको बता दें, रेलवे पहले फेज में एक्सप्रेस और मेल का परिचालन शुरू करने जा रही है। फिर कुछ दिनों के अंदर सभी रद्द ट्रेनों को चलाई जाएंगी। तो यात्रियों के लिए रेलवे की तरफ से अच्छी खबर है। जो भी लोग बाहर फंसे हुए हैं अगस्त से यात्रा कर सकते हैं। रेल अधिकारियों ने बताया कि लॉकडाउन के कारण बारह अगस्त तक ट्रेन बंद है, लेकिन कुछ स्पेशल ट्रेनों को चलाने की तैयारी चल रही है। चलिए अब आपको बता देते हैं कि कौन कौन सी ट्रेन चलेंगी। भागलपुर से चलने वाली Vikramshila express, Agartala express, Anga express, L T T express, Surat से भागलपुर एक्सप्रेस, गुवाहाटी लोकमान्य तिलक टर्मिनल, इन सभी ट्रेनों को चलाया जाएगा। यात्रियों की परेशानी को देखते हुए छह जोड़ी ट्रेनों को स्पेशल के रूप में चलाने की तैयारी में है। आपको बता दें, लॉकडाउन बढ़ने के कारण इन ट्रेनों का परिचालन एक अगस्त से कर दिया गया है। ट्रेनों के चलने से भागलपुर के अलावा मुंगेर, लखीसराय, जमुई और बांका जिलों के यात्रियों के लिए काफी फायदा होगा। भागलपुर से दिल्ली, मुंबई, हावड़ा, बेंगलुरु, अगरतला जाने वाले यात्रियों की संख्या ज्यादा है। तो दोस्तों भारतीय रेलवे के तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी है। तो दोस्तों अब जो भी लोग बाहर फंसे हुए हैं अगस्त से यात्रा कर सकते हैं। तो दोस्तों यही सारी इन्फॉर्मेशन देनी थी इस वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।